एगाइस वेलकम बैक टु माई चैनल डिजिटल काका मेरा नाम राहूल रहा है और गाइस अगर आप कोई प्रोड़क्ट ऑनलाइन सेल करना चाहते हैं तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो आपके सामने आ रही होगी आप यह सोच रहे होगी कि प्रोड़क्ट हम सेल कहाँ पर करें ओलाइन स्टोर कहाँ पर क्रियेट करें किस तरह से हमारा जो प्रोड़क्ट बिखने के बाद पैसा जो आपके अकाउंट में आजए तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ इंस्टा मोजो के बारे में इंस्टा मोजो एक ऐसी वेब साइट है जहाँ पे आप ओलाइन स्टोर क्रियेट कर सकते हो आप अपने डिजिटल प्रोड़क्ट को सेल कर सकते हो और जो पैसा है सीधे आपके बैंक अकाउंट में आता है यहाँ पे किसी भी परकार की बहुत ह high skill की requirement नहीं होती है simply आपको account create करना होता है आपको अपने product को list करना होता है आपका product जो है list ready हो गया अब payment gateway automatic Instamojo का होता है अगर कोई product को buy करता है तो आपका पैसा आपके account में आ जाता है Instamojo बहुत ही छोटा सा amount deduct करता है और बाकी पैसा जो आपके bank account में send कर देता है तो guys किस तरह से आप अपने bank की detail यहाँ पर add करोगे किस तरह से आप अपने product की listing करोगे यानि online store कैसे create करोगे आज की इस वीडियो में सारी चीजे मैं step by step tutorial के तुरू आपको बताने वाला हो तो guys इस वीडियो को बिल्कुल भी miss मत कीजेगा आप होती जादे helpful है यह वीडियो अगर आप कुछ online product या services अपनी sale करते हैं यह basically digital और physical दोनों product sale कर सकते हैं बहुत ही आसान interface है कहीं पे भी आपको कहीं पे कोई दिक्कत नहीं आने वाली है और guys जो सबसे बड़ी बात insta mojo referral code भी provide करवाता है यानि अगर आप मेरे referral link के थूँ आगर आप account create करते हैं तो आपको 500 bonus भी मिलेगा और आप उस bonus को direct अपने bank account में भी ले सकते हैं तो referral link मेरे description लिंक में है आप एपर check out कर सकते हैं और अगर अभी तक आपने चैनल को subscribe नी किया है तो प्लीज एक बार चैनल को subscribe कर दिजेगा like कर दिजेगा और share कर दिजेगा तो चलिए चलते हैं वीडियो को start करते हैं तो दोस्तों यहाँ हम आगए insta mojo की website पे आप देख रहे हैं यहाँ पे कुछी इस तरह से website का layout है तो सबसे पहले आपको अपना एक account create करना पड़ेगा अगर आप यहाँ पे आप अपना online store create करना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो payment on mode किस तरह से ग्रेडिट कार्ड है डेबिट कार्ड है नेट बैंकिंग वैलेटी उपाई सारी चीडिया आप यूज कर सकते हो आप अपने business के लिए तो यहाँ पे account create करने का जो process है यहाँ पे आप देख रहे है sign up का जो button है यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे sign up का button क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको दो option मिलेगा sign up करने का जो पहला है business और दूसरा है consumer consumer मिन्स अगर आपको किसी को payment करना है इंस्टा मोजो के थुरू तो आप यहाँ पे अपना account create करेंगे नहीं तो आपको अपना online store create करना है कुछ sell करना है online तो आप business पे क्लिक करेंगे simply जैसे gmail पे account बनाते हैं other sites पे आप account बनाते हैं basically आपको यहाँ पे email id पासवर डालना है कोई referral code है तो आपको डालना होगा referral code मैं अपना description में दे दूँगा आप अगर उसको डालके अपना account create करते हैं तो 500 रुपीज आपको मिलेगा 500 रुपीज मुझे मिलेगा direct आपके इंस्टा मुझो के account में जो बाद में आप अपने account में ले सकते हैं उसके बाद यहाँ पर sign up कर देंगे account आपका create हो जाएगा account create करने के बाद आपको login करना होगा मेरा account अल्रेडी बना हुआ है तो मैं login कर लेता हूँ जब आपका account बन जाएगा तो कुछी इस तरह से यहाँ पर option आएगा उसके बाद आपको अपने bank account की details को डालनी पड़ेगी इसमें जो bank account की details जो होती है starting में आ जाएगी यहाँ पर आपको 10,000 का limit मिलेगा यानि 10,000 राम without KYC आप इसमें collect कर सकते हो उसके बाद आपको अपना KYC अपडेट करना पड़ेगा यहाँ पर बात करते हैं कि हम product कैसे create करेंगे जैसे online store कैसे create करेंगे जैसे मैं आपको दिखा दे रहा हूँ मेरा जो online store है यहाँ पर कुछ इस तरह से मेरा store create है यहाँ पर तीन product मैंने डाल रखेंगे अगर किसी को buy करना है सपोज यह product किसी को buy करना है तो simply buy now पर click करेगा अपना name डालेगा email id डालेगा phone number डालेगा और next करके payment करके हो product buy कर लेगा उसकी email id पर product का जो detail चला जाएगा link चला जाएगा जहां से वो download करके वो video है तो देख सकता है ebook है तो पढ़ सकता है अब simply क्या है कि आपको यहाँ पर add product करना है अब जब आपको store बनाना है यहाँ पर physical product भी आप sell कर सकते हैं digital product भी sell कर सकते हैं कोई event ticket है तो उसको भी आप sell कर सकते हैं other में भी बहुत सारी ची आते हैं उस product को select करेंगे उस product को select करने के लिए आप उस पर click करेंगे आप drop box से ले सकते हैं Facebook Google Drive कहीं पर भी आपने रखा है वहां से ले सकते हैं for example मैं देखता हूं अगर कोई PDF पढ़ा हुआ है इसमें तो उस PDF को हम लेते हैं यहाँ यह सपोज मेरे पास कोई ऐसा product नहीं ह लोंगा तो मेरा product जो है यहाँ पर upload हो चुका है अभी मुझे क्या कि title डालना है तो यहाँ पर simply मैं title लोंगा for example मैं यहां से आपको दिखा देता हूं यह title मैं किस तरह से बनाया हूं यहाँ आप देख सकते हैं title जो है informative होना चाहिए उसके बाद यह option आपको छोड़ देना है तो free में आपका product कोई भी purchase कर सकता है अब हम बात करते हैं यहाँ पर description की तो आप description एक बार देख लो कि किस तरह से description मैंने यहाँ पर डाला है इस तरह से आप description यहाँ पर डाल दोगे आप अपने product का और उसके बाद यह चीजें थोड़ा साप टिकलो उसके बाद category आपको लेनी है category में आप computer series जो भी जिस तरह से product है आपका ले सकते हो यहाँ पर tax डाल दोगे ठीक है tax डाल दोगे tax क्या होता है कि आपका search में आएगा अगर कोई इंस्टा मोजो पर search करेगा और यहाँ पर जो है आपको cover डालना है जो book cover होगा या ebook cover होगा मैंने यहाँ से उठाया और मैंने अपना cover यहाँ पर upload कर दिया ठीक है यह हो गया मेरा cover भी आ गया अब यहाँ पर SEO options वगरा है आप title वगरे डाल सकते हैं SEO के titles वगरा keywords डाल सकते हैं description डाल सकते हैं और यहाँ पर add product to store कर देंगे हम जब add product to store कर देंगे तो यह product जो है हमारा जाके हमारे store में add हो जाएगा अब यह चीज़े कह रहा है if the content you are using of this offer copied ठीक है अब यह देखिए product हमारा जो है यहाँ पर update हो गया है अब यह यहाँ पर आप इसको देख सकते हैं store में भी आप देख सकते हैं यहाँ और कोई purchase करना अगर चाहता है इसको तो purchase कर भी सकता है ठीक है 99 रुपे का यह offer है आप इसको click करेंगे और यहाँ से कोई purchase कर सकता है और यह free वाल option है अगर इसको free में लेना चाहे तो free में भी ले सकता है आपको यहाँ पर detail डालनी होगी simple है बहुत ही आसान है product create करना बहुत ही आसान है सारी चीज़ें इसमें check करना जैसा कि आप देख रहेंगा इस यहाँ पर और यहाँ पर हम बात करते हैं चलते हैं थोड़ा सा हम store पर चलते हैं back to dashboard करेंगे यहाँ और simply आ जाएंगे आप यहाँ से अपना payout वगरा देख सकते हैं अगर payment लेना है किसी से तो यहाँ से आप create payment link करके आप यहाँ पर detail डालनेंगे कि क्या purpose क्या है payment का amount डालनेंगे create कर करके payment ले सकते हैं बहुत ही आसान है इंस्टा मोजो कुछ percent काटता है पैसा उसके बाद आपका पैसा जो है आपके account में डाल देगा अब मैं यहाँ पे payment चेक कर लेते हैं एक बार payment जो मुझे मिला है मैं आपको दिखा देता हूं 10,302 रुपया का 28 transaction हुआ है मेरा यहाँ प यहाँ पर सारी चीज़ आपको देखने को मिल जाएंगी बहुत ही मतलब अच्छा है यह अगर कुछ भी online अगर आप sell करते हैं और यहाँ पर आप अपने expense से देख सकते हैं कि आपने कितना expense किया यहाँ पर चीज़ें चेक कर सकते हैं यह यह चीज़ें ठीक है कि मतलब कित कीज़ेगा like कीज़ेगा share कीज़ेगा thank you so much for watching my video